हेलो फ्रेंड्स, आज हम heat treatment process का सेकंड पार्ट देखेंगे। ये topic ITI fitter student, polytechnic और मैकेनिकल स्टूडेंट जो हैं बीटेक के, उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मेरा नाम आदित्य प्रकाश। तो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ऊष्मा उपचार के विभिन्न विधियां हैं, यानी कि different method of heat treatment. तो उनमें TEMPERING यानी कि पायनीकरण, SURFACE और CASE HARDENING यानी कि सतह कठोरीकरण, जिसके अंदर हमारे तीन मेथड आ जाते हैं, यानी कि CARBONIZING यानी कार्बोजीकरण, NITRIDING यानी कि नाइट्रोजनीकरण, CYNIDING यानी कि साइनाइडीकरण, और लास्ट है हमारा AGE HARDENING यानी कि काल कठोरीकरण। इससे पहले मैं तीन वीडियो, तीन टॉपिक पर वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, और अगर आपको वो वीडियो देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसका मेंशन किया हुआ है, आप उस लिंक पर क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं। तो पहले हम देखते हैं TEMPERING यानी कि पायनीकरण। तो कठोरीकरण द्वारा प्राप्त इस्पात भंगुर एवं कठोर होता है, यानी कि जब हम किसी चीज़ को कठोरीकरण करते हैं तो डेफिनेट सी बात है कि वो कठोर होगा, और जितनी जिस धातु की कठोरता बढ़ेगी उतना ज़्यादा वो भंगुर होता चला जाएगा। भंगुरता क्या होती है, यानी कि इंग्लिश में इसको बोलते हैं ब्रिटलनेस। ब्रिटलनेस क्या होती है? ब्रिटलनेस वो प्रॉपर्टी होती है अगर आप किसी आ, कोई मटेरियल आपका यानी कि कोई पदार्थ आपका ब्रिटल है और अगर उस पर आप किसी प्रकार का प्रहार करें, हथौड़े से प्रहार करें, उस पर किसी प्रकार का बल लगाएं, तो वो छोटे छोटे पीसेस में बिखर जाता है। जैसे आपका शीशा, शीशे पे आप हल्का सा हैमर मारते हैं तो वो छोटे छोटे पीसेस में बिखर जाता है। तो इसी प्रॉपर्टी को बोलते हैं भंगुरता। और इसमें क्या होता है, जब आप कठोरीकरण करते हैं तो आंतरिक प्रतिबल भी आ जाते हैं, यानी कि इंटरनल स्ट्रेस भी इसमें आ जाते हैं। ठीक है, इसे जो आपका कठोरीकृत किया हुआ जो आपका पदार्थ है उसको उपयोगी बनाने के लिए हम क्या करते हैं, पायनीकरण द्वारा इस्पात की भंगुरता कम की जाती है। तो TEMPERING PROCESS क्या करता है, भंगुरता को कम करने के लिए है। ठीक है, और इसके आंतरिक प्रतिबल जो हैं वो भी दूर हो जाते हैं, मुक्त हो जाते हैं। इसके उद्देश्य देखिए, हम इसके देखते हैं पायनीकरण के उद्देश्य क्या हैं। तो तन्यता और चीमड़पन में वृद्धि करना, यानी कि तन्यता यानी कि डक्टिलिटी और चीमड़पन यानी कि टफनेस, इनको बढ़ाना। धातु से कठोरता एवं भंगुरता कम करने के लिए, यानी कि जो धातु की कठोरता होती है हार्डनेस, वो कम करने के लिए, और भंगुरता यानी कि ब्रिटलनेस कम करने के लिए। तो ये इसके दो जो हैं वो मेन मोटिव हैं। अगर आपसे पूछा जाता है कि पायनीकरण किस लिए करते हैं तो आपको बताना है कठोरता और भंगुरता को तो हम कम करते हैं, तन्यता और चीमड़पन को बढ़ाते हैं। तीसरा क्या है, आर्थिक प्रतिबलों से मुक्त करने के लिए, यानी कि इंटरनल स्ट्रेस जो होते हैं उनको खत्म करने के लिए। धातु की संरचना में स्थायित्व लाने के लिए, यानी कि जो उसकी धातु की संरचना होती है उसको परमानेंट बनाने के लिए।
नेक्स्ट देखते हैं हम इसमें TEMPERING मेथड्स, यानी कि TEMPERING या पायनीकरण की विधियां। तो इस विधि में हम क्या करते हैं, इस विधि में कठोरीकरण से प्राप्त मार्टेनसाइट संरचना को इस्पात के निम्न क्रांतिक ताप से कम ताप पर गर्म करके ऊष्मोपचार किया जाता है। यानी कि देखिए जो उसका क्रांतिक ताप होगा, निम्न क्रांतिक ताप, तो उस निम्न क्रांतिक ताप से हम कम ताप पर गर्म करेंगे। जैसे आपका इस्पात का निम्न क्रांतिक ताप कितना होता है, 723 डिग्री सेल्सियस, तो इस 723 डिग्री सेल्सियस से हम इसे कम पर गर्म करेंगे। इससे इस्पात में सामर्थ्य में थोड़ी कमी आती है, यानी कि जो हम TEMPERING मेथड करते हैं या पायनीकरण विधि जो हम करते हैं, इसमें क्या होता है आपकी कुछ जो उसकी सामर्थ्यता होती है वो कम हो जाती है और उसकी भंगुरता जो है वो भंगुरता भी कम हो जाती है। इस्पात में चीमड़पन और तन्यता का गुण विकसित हो जाता है। देखिए इससे पहले हम इससे पिछले उसमें हम पढ़ चुके हैं कि जो इस्पात, इसका मेन मोटिव क्या होता है, भंगुरता को कम करना और चीमड़पन और तन्यता को बढ़ाना। तो ये गुण इसमें डेफिनेट सी बात आ जाएंगे। पायनीकरण ताप कितना होता है, 260 डिग्री से 600 डिग्री सेल्सियस के बीच में होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं case hardening यानी कि सतह कठोरीकरण। तो निम्न कार्बन इस्पात को कठोर एवं अधिक सामर्थ्यवान बनाने के लिए सतह या प्रकृष्ट कठोरीकरण किया जाता है। देखिए कास्ट case hardening जो है वो किसको किया जाता है आपके, जैसे आपने छैनी वगैरह देखी होगी, तो छैनी में क्या होता है आपका कि छैनी से हम क्या करते हैं, कुछ कार्यखंड को तोड़ते हैं, छांटते हैं, काटते हैं। तो होता क्या है इसमें कि छैनी का हमें बाहरी SURFACE जो होता है उसको हार्ड करना होता है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, case hardening. तो ये case hardening इस तरह के पदार्थ के लिए करने के लिए किया जाता है। निम्न कार्बन इस्पात का किसी दूसरी विधि द्वारा कठोरीकरण नहीं किया जा सकता। देखिए जो आपके निम्न कार्बन यानी कि लो कार्बन स्टील होता है उसको किसी और विधि द्वारा हम क्या कर सकते हैं, कठोर नहीं कर सकते। इस विधि में इस्पात में अन्य तत्वों जैसे कार्बन और नाइट्रोजन आदि का डिफ्यूजन किया जाता है, जिससे इस्पात की सतह कठोर हो जाती है। यानी कि हम करते हैं कि जब धातु को हम गर्म करते हैं तो उसको या तो कार्बन के एटमॉस्फेयर में रख देते हैं या नाइट्रोजन के एटमॉस्फेयर में रख देते हैं, तो उससे क्या होता है, उसकी जो सतह होती है वो कठोर हो जाती है। इसमें इस्पात के अंदर का भाग मृदु ही रहता है। मैंने आपको बताया था जैसे छैनी है, छैनी के अंदर का जो पार्ट है वो उसकी जो खाली सतह सतह होती है, SURFACE, वो तो हार्ड हो जाता है, लेकिन जो अंदर का मटेरियल होता है वो वैसे का वैसे सॉफ्ट रहता है। अब देखते हैं सतही कठोरीकरण के लिए निम्न प्रतिक्रियाओं का प्रयोग किया जाता है, यानी कि मेथड ऑफ case hardening. तो देखिए जनरली आपके तीन प्रकार की होती है। पहला है कार्बोराइजिंग। इसमें हम क्या करते हैं, धातु को गर्म करने के बाद उसको कार्बन डाइऑक्साइड या कार्बन गैस के एटमॉस्फेयर में रख देते हैं। दूसरा है NITRIDING यानी कि नाइट्रोजीकरण। इसमें हम क्या करते हैं, धातु को गर्म करके जो हम ठंडा करते हैं वो नाइट्रोजन गैस के एटमॉस्फेयर में करते हैं, वातावरण में। और तीसरा होता है CYNIDING यानी कि साइनाइडीकरण। इसमें हम क्या करते हैं, कार्बन और नाइट्रोजन इन दोनों गैसेस के एटमॉस्फेयर में रखते हैं। तो ये मेथड होता है आपका CYNIDING process यानी कि साइनाइडीकरण।
तो पहले हम इसमें कार्बोराइजिंग पढ़ लेते हैं, कार्बोराइजिंग है क्या? तो इस विधि में निम्न कार्बन इस्पात यानी कि लो कार्बन स्टील जिसमें कार्बन का प्रतिशत 0.2 से कम होता है। देखिए क्या होता है, जो स्टील होती है आपकी उसके अंदर जितना ज़्यादा कार्बन की मात्रा होगा उतना ज़्यादा वो हार्ड होगा, टफ होगा और स्ट्रेंथ होगी इसमें। तो जो आपका निम्न कार्बन इस्पात है इसमें 0.2% होता है कार्बन, तो यानी कि ये वीक है, कमज़ोर है। तो उसको हवारोधी कक्ष में कार्बन में या वातावरण में उच्च क्रांतिक ताप तक गर्म करते हैं। यानी कार्बोराइजिंग मेथड क्या करते हैं कि जो आपके लो कार्बन स्टील होते हैं यानी कि निम्न कार्बन इस्पात, उसको हम हवारोधी कक्ष में कार्बन जिसके अंदर क्या होती है आपकी कार्बन गैस होती है उसमें रखते हैं और उसको कहाँ तक गर्म करते हैं, उच्च क्रांतिक ताप तक। ठीक है, तो उच्च ता, क्रांतिक ताप कितना होता है आपका, ये होता है आपका 900 डिग्री सेल्सियस। तो वहां से हम क्या करते हैं, तो 900 से थोड़ा सा और तक गर्म करके हम क्या करते हैं, इसको हीटिंग देते हैं। उसके बाद हम क्या करते हैं, जो आपका उच्च क्रांतिक ताप से ज़्यादा ताप होता है उस पर हम इसे 4 से 10 घंटे तक रखते हैं। समय का निर्धारण आवश्यक वांछित सतह कठोरीकरण की गहराई पर निर्भर करता है। यानी कि अगर देखिए, अगर हम इसको 4 से 6 10 घंटे रख रहे हैं तो 4 घंटे में इसकी कम सतह कठोर हो पाएगी, 10 घंटे में क्या है ज़्यादा, यानी कि और गहराई तक ये कठोर हो जाएगा। तो ये डिपेंड करता है कि समय, अगर आपको थोड़ा कम हार्ड करना है SURFACE को और गहराई तक करना है तो ज़्यादा समय देना पड़ेगा। इसके फलस्वरूप वातावरण में उपस्थित कार्बन इस्पात से अभिक्रिया कर सीमेंटाइट आयरन कार्बाइड बना लेता है। यानी कि क्या होता है, जो इस्पात होता है वो कार्बन जो गैस है उसके साथ क्या करता है, अभिक्रिया करके यानी कि रिएक्शन करके क्या करता है, सीमेंटाइट बना लेता है। और सीमेंटाइट क्या होता है आपका, आर्बन आयरन कार्बाइड यानी कि Fe3C, और ये क्या होता है, इसकी हार्डनेस बढ़ जाती है। सीमेंटाइट की उपस्थिति में इस्पात कठोर हो जाता है, यानी कि जो इसमें सीमेंटाइट होता है उसकी उपस्थिति में क्या होता है, जो आपका इस्पात है वह कठोर हो जाता है। तो निम्न कार्बन इस्पात को हम क्या करते हैं, इस तरीके से कठोर करते हैं। फिर हम नेक्स्ट देखते हैं NITRIDING यानी कि नाइट्रोजीकरण। इस विधि में कार्बन के स्थान पर नाइट्रोजन को कठोरीकरण कारक के रूप में उपयोग किया जाता है। कार्बोराइजिंग में किसको उपयोग कर रहे थे हम, कार्बन डाइऑक्साइड गैस का। इसमें हम किसका करते हैं, नाइट्रोजन गैस का। ठीक है, इस पराक्रम में इस्पात की कार्बोराइजिंग ताप से 1/3 से 1/2 ताप पर गर्म करते हैं। यानी कि देखिए, जैसे आपने कार्बोराइजिंग ताप को बाई चांस 1000 डिग्री सेल्सियस पे किया तो उसका 1/3 कितना होगा, 330 डिग्री सेल्सियस, और उसका 1/2 कितना होगा, यानी कि 1/2 वो होगा उसका लमसम 500 डिग्री सेल्सियस। तो हम इसको 330 डिग्री सेल्सियस से 500 डिग्री सेल्सियस तक के बीच में गर्म करते हैं। यह तापन एक वायुरोधी कक्ष में अमोनिया के वातावरण में करते हैं। देखिए इसमें भी क्या होता है कि जो कक्ष होता है वो वायुरोधी होता है, यानी कि उसके अंदर एयर नहीं होती, उसके अंदर क्या होता है आपका अमोनिया गैस होती है। अमोनिया गैस का फॉर्मूला क्या होता है, NH3।
ठीक है, तो एन एच थ्री मतलब उसमें नाइट्रोजन है और हाइड्रोजन गैस है। ठीक है, तो जो नाइट्रोजन गैस है वो इसके साथ रिएक्शन करके क्या कर लेती है, इसको कठोर कर देती है। इस्पात को इस ताप पर कार्बोराइजिंग की अपेक्षा दुगने समय तक रखते हैं। देखिए इसको हमने चार से दस घंटे तक रखा था, तो इसको हम कितने घंटे तक रखते हैं, आठ से बीस घंटे तक। और इसके बाद इस्पात को उसी कक्ष में ठंडा होने देते हैं। ठीक है, तो इसको क्या किया हमने, तीन सौ तीस से पाँच सौ डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया, एमोनिया गैस के एटमॉस्फेयर में रख दिया। एमोनिया गैस के अंदर नाइट्रोजन गैस होती है आपकी, उसके अंदर रख दिया और इसको हमने क्या किया, आठ से दस घंटे के बीच में रखा और उसको उसी कक्ष में, जो अमोनिया का कक्ष था उसी में रहकर इसको हम क्या कर देते हैं, ठंडा कर देते हैं। इससे प्राप्त सतह अत्यंत कठोर एवं घर्षण प्रतिरोधी होती है। यानी कि इससे जो अब हमें जो सतह मिलेगी उस वस्तु की, यानी कि जो आपने पदार्थ रखा है, तो उसकी सतह जो है वो बहुत ज़्यादा कठोर हो जाएगी और घर्षण रोधी होगी, मतलब आसानी से घिसेगी नहीं। नेक्स्ट देखते हैं हम CYNIDING, यानी कि साइनाइडीकरण। साइनाइडीकरण में क्या होता है, इस विधि में इस्पात में कार्बन और नाइट्रोजन दोनों को ही मिलाया जाता है, जिससे कि इस्पात कठोर हो जाता है। देखिए कार्बोराइजिंग में हमने कार्बन गैस को मिलाया था, नाइट्राइ नाइट्रोजीकरण में हमने नाइट्रोजन को मिलाया था, लेकिन CYNIDING में क्या है आपका, कार्बन और नाइट्रोजन गैस दोनों को ही मिलाते हैं। देखो इसमें सी से आप याद रखिएगा कार्बन और यहाँ एन से याद रखिएगा नाइट्रोजन। इस विधि से निम्न कार्बन इस्पात और मध्य कार्बन इस्पात दोनों को ही सतह कठोरीकरण कर सकते हैं। देखिए जो आपका CYNIDING प्रोसेस है, इसमें हम क्या कर सकते हैं, निम्न कार्बन इस्पात और मध्य कार्बन इस्पात, यानी कि लो कार्बन स्टील और मीडियम कार्बन स्टील दोनों को ही हम क्या कर सकते हैं, कठोर कर सकते हैं। ठीक है, सामान्यतः 0.35 से अधिक कार्बन प्रतिशत वाले इस्पात को सतह कठोरीकरण इसी विधि द्वारा करते हैं। देखिए अगर हमारा 0.2 परसेंट है तो हम क्या करेंगे, आपका कार्बोराइजिंग करेंगे मेथड, और अगर 0.35 परसेंट से ऊपर है तो हम क्या करेंगे, इसको CYNIDING विधि से कठोर करेंगे। इस विधि में इस्पात को पिघलते हुए साइनाइड के वातावरण में 800 से 900 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं और इसी ताप पर कुछ देर तक छोड़ देते हैं। यानी हम क्या करेंगे, जो आपका साइनाइड होता है, पिघला हुआ साइनाइड, उसमें उसके वातावरण में हम क्या करते हैं, धातु को 800 से 900 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं और कुछ इस ताप पर कुछ देर तक रखते हैं। इसके बाद द्रुत शीतलन द्वारा ठंडा कर देते हैं। द्रुत मतलब इसको आप तेजी से ठंडा कर देते हैं। द्रुत का मतलब यह है कि थोड़ा आप उसको मीडियम उसमें, यानी कि ज़्यादा तेज़ भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा कम भी नहीं होना चाहिए, इसको हम क्या करेंगे, नॉर्मल उसमें ठंडा कर देंगे। इस विधि से इस्पात में चमक बनी रहती है। देखिए जो CYNIDING प्रोसेस है, इस विधि से क्या होता है, आपका धातु की चमक बरकरार हो जाती है। ठीक है, तो आपने देखा होगा जैसे इंडस्ट्रीज वगैरह में जो आपके, अगर जैसे आपका पुराना सिक्का है कोई, वो काला पड़ गया, अगर आप उसको CYNIDING प्रोसेस की तरह करेंगे तो उसमें जैसा वो नया था ऐसी चमक आ जाएगी इसमें।
नेक्स्ट देखते हैं हम AGE HARDENING यानी कि काल कठोरीकरण। तो का, कठोरीकरण की यह विधि केवल उन मिश्र धातुओं के लिए है जो सामान्य ताप पर दो अवस्था में होती हैं, ठीक है। यानी कि सामान्य ताप यानी कि जो आपका नॉर्मल टेम्परेचर होता है उसमें दो अवस्था में होते हैं। उन मटेरियल को यानी कि उन पदार्थ को कठोर करने के लिए हम क्या करते हैं, AGE HARDENING करते हैं। तो इन्हें गर्म करके एक अवस्था में लाया जा सकता है, यानी कि जब आप इसको गर्म करेंगे तो ये एक अवस्था में आ जाएंगी। इस विधि को अपे, अवक्षेप कठोरीकरण भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, AGE HARDENING को अवक्षेप कठोरीकरण। इस विधि से एल्युमिनियम, एल्युमिनियम तांबा के मिश्र धातु, एल्यूमिनियम चांदी के मिश्र धातु, एल्यूमिनियम मैग्नीशियम के मिश्र धातु और तांबे के मिश्र धातु का कठोरीकरण करते हैं। तो देखिए जितने भी आपके एलॉयज होते हैं जो आपके दो अवस्थ-, सामान्य ताप पर दो अवस्था में पाए जाते हैं, उनको हम क्या करते हैं, AGE HARDENING करते हैं, ठीक है। तो अनसंतृप्त घोल को उच्च ताप पर गर्म करने पर अवक्षेपण हो जाता है, जिसे द्रुत शीतलन द्वारा ठंडा करके पदार्थ को कठोरीकरण किया जाता है। यानी कि क्या होता है, जो आपका ये असंतृप्त घोल है, यानी कि जो आपके ये, अ, एलॉयज हैं, मिश्र धातु हैं, इनको हम क्या करते हैं, देखिए जैसे आपका एल्युमिनियम है, तांबे के मिश्र धातु हैं, एल्युमिनियम चांदी के मिश्र धातु हैं, एल्युमिनियम मैग्नीशियम के मिश्र धातु हैं, इनको हम असंतृप्त घोल कहते हैं। तो इन घोल को आप क्या करते हैं, उच्च ताप पर गर्म करते हैं और उच्च ताप को गर्म करने पर इनका अवक्षेपण हो जाता है। अवक्षेपण मतलब ये एक अवस्था में आ जाते हैं, ठीक है। फिर उसको हम द्रुत शीतलन द्वारा हम क्या करते हैं, ठंडा कर देते हैं, जिससे पदार्थ क्या होता है आपका, कठोर हो जाता है। Thank you friends, thank you for watching my video. Best of luck for your exam. और अगर आपको इस तरह की और वीडियो चाहिए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और, अ, इस वीडियो को जितना हो सके फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, आपके एग्जाम भी आने वाले हैं तो ये आपके लिए काफ़ी प्रॉफिटेबल होगा। Thank you friends, thank you very much.